आज की वीडियो में मैं आपको 254 के factors निकालना से कहूंगा factors निकालने के लिए आपको चेक करना पढ़ेगा कि 254 कि संक्या से divide होगा और कितने बार में divide होगा दोनों ही 254 के factors होएंगे example के लिए मैं 1 से divide करता हूँ 254 time में ही जाएगा वके तो जिससे डिवाइड किया जितनी बार में divide होएंगी 254 के factors होगा इसके इलावा यह 2 से जाएगा 254 वन 27 time में जिससे checks on the जितनी बार में टिवाइड होए दोनों ही 254 के factors हुए तो total factors कितने हुए 2234 four factors हुए 254 के लिए और अगर आपको 254 के फैक्टर्स की वीडियो अच्छे से समझ में आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले